वेलो दोस्तों क्या हाँ चाले आप सभी के मैं हूँ आप सभी का दोस्त एंड होस साल का पूरत दोस्तों आज किस वीडियो में हम बात करने वाले हैं क्रिश वर्सिस वैनम के उपर तो जैसा कि आप सभी को पता है कि जो वैनम 2 है उसका ऑफिशल ट्रेलर हम सभी के सामने आ चुका है तो उस ट्रेलर को देखने के बाद मेरे वन में एक शंका उत्पन हुई कि क्या जो क्रिश है वो वैनम को बीट कर सकता है या फिर वैनम क्रिश को बीट कर सकता है तो अगर आपके मन में भी यह डाउट है यह शंका है तो इसको क्लियर करने के लिए वीडियो में तक जरूर बल रहना, so now without the second time, let's get started, can I be your superhero, so first of all, हम बात कर लेते हैं, क्रिश के बारे में, जैसा कि आप सभी चानते हैं, कि क्रिश एक human है, और उसको उसके superpowers मिली है, उसके पिता से, plus उसके पिता को, वो सारी superpowers मिली है, एक alien से, जिसका नाम उन्होंने रखा था, जादू, जो कि हम सभी को पता ही है, और क्रिश के पास जो superpowers है, वो इस प्रकार से है, superhuman strength, superhuman speed, super metabolism capacity, fast regenerating healing factor, quick reflexes, flying power, indominative well power, and super durability जैसी, और भी कहीं सारी superpowers रखता है क्रिश, and इनी सब भी superpowers के चलते, क्रिश enhance हो जाता है, किसी भी तरह की diseases and viruses से, चाहे फिर वो करोना ही क्यों न हो, वो अपनी superpowers के चलते, कभी भी बुड़ा हो ही नहीं सकता, क्रिश किसी भी battle को काफी जादा, लंबे समय तक लड़ सकता है, वो भी न थके, और भी न रुके, उसकी काफी जादा है, और इसका best example हमें देखने को मिला था, जब क्रिश एक टूटी इमारत को उठाता तो है ही, प्लस साथी में वो काल के attacks को भी जेड लेता है, और काल ने तो उसके पेट में यार सरिया ही गुसा दिया था, पर फिर भी क्रिश टिका रहा, और अर्थ में काल क वो हरा दिया और उसको मार ही दिया, और हां क्रिश के बारे में एक जो best दिल्चस्प बात है, वो यह है कि क्रिश हवा एंड जमीन पर तो बैटल कर सकता है, पर यार वो अंडर वोटर भी काफी अच्छी बैटल कर सकता है, और काफी ज़्यादा लंबे समय तक भी बैटल क होने के ना अते उसके और उसके शरीफ की अपने अपना है लिमिटेशन बन जाती है, कुछ कमियाerk बन जाती है, इसके वजह से कोई भी उसे हरा सकता है, यहां कोई भी मतलब कोई लुचर टू नहीं, पर कोई बी सूपर विलनbaby से अस्तानी से हरा सकता है, या पर उसका आपको और 20 दा पावफुल बढ़नाने के लिए एक होस्त के जरुवत परती है पर इसमें इंट्रेस्टिंग बात तो यह है कि वैनम के होस्त के पास जो सारी सुपर पावस होती है वह वैनम के पास भी रह जाती है लाइफ टाम के लिए चाहे फिर उसका होस्त उसे छोड़ क्यों न दे इसका सबसे अच्छा एग्जांपल स्पाइर मैं जो कि वैनम को छोड़ देता है पर यार वैनम के पास उसकी सारी अबिलेटीज आ जाती है अब बात करते हैं वैनम की पावस्तेंड आबिलेटीज के पारे में सो वैनम के पास सूपर डाइजेशन जिसके चलत से कई सारे वैपन्स को क्रियेट भी कर सकता है उसके मूँ या फिर उसकी जीप से जो सलाइवा निकलता है वो भी काफी ज़दा ऐसे रिक होता है यानि की वैनम की जिर्फ एक ही बाइट आपको मारने के लिए काफी है इन सब के अलावा वैनम के पास पास रिजर्रेटिंग हिलिफ एक्टर भी है और उसकी स्पीड भी काफी जादा है और तो और वैनम के पास कुछ टेले पैथिक सुबबावस भी है जिसकी जलती की वो अपने होस्ट से काफी अच्छे से कम्यूनिकेट कर सकता है प्लस उसका माइट रिड कोई करी नहीं सकता यानि की वैनम का माइट रिड कोई करी नहीं सकता इस एबलेटिक के चलते इतना नहीं Venom किसी भी तरह के जीव को या फिर किसी भी तरह के सुपर हीरो को अपना होस्त बनाने का डव रखता है प्रस उसने एक बार Ghost Rider की Penister को भी Dodge कर लिया था एंड Ghost Rider की Penister को Dodge कर पाना मेरे भाई किसी के लिए भी Impossible है पर यार Venom यह कर गया Fire और सुपर सॉनिक साउंड वेव्स वेनम की सबसे बड़ी वीकनेस मैंसे एक है सो अब बात करते हैं कन क्लीजल की या इनके अपनी बैटल की तो जैसा कि आम सबी को पता है कि जो अपना खृष है मैंने आप सुपर को एकस्प्लेन भी कर दिया करता है जैसे आप उसे गर्ण से बुलिट से मार दो उसको हार्म किया जाकता है डैमेज उसको लगता है उसका और वह जल्दी भी नहीं कर पाता साथी में उसके जो कि कीसी की बोडी में जाकर भी उसे अपना होस्त बना सकता है तो वह ऐसा कर सकता है कि कि वह किसी पता से अपनी चंगूल में कैद कर सकता है जी हां वो कर सकता है इतनी पावाнов के पास है अगर उसने तरह से एक अगर उसने गलती से भी कृषट पर अपना पूरा तो नो विदाउट नो बावाई ठीक हैं गुडबाई और हान वो सके तो यार अगर आपको वीडियो पूसरे तो इस वीडियो को लाइक करना रीयोजाए पर तुरिचे अगो सब्सक्राइब करना बेल लेकर को दबाना सुनो गुडबाई ठीक हैं बाई-बाई और अगर झाल झाल